उस सेक्टर पे आपको ज़्यादा पैसे लगा देने हैं। लेकिन मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो बना रहे हो और कम से कम 15-20 स्टॉक्स रख रहे हो तो कम से कम 5-6 सेक्टर के स्टॉक्स रखना, एक ही 2-3 सेक्टर में पैसे मत डाल देना। जैसा कि जो लोग IT sector में ज़्यादा पैसा डाले होंगे उनको अभी तकलीफ झेलनी पड़ रही होगी, लेकिन अगर आपके पास ऐसे ही 5-6 सेक्टर होते और आपका पैसा कहीं 20, कहीं 25, कहीं 30 परसेंट लगा होता तो IT sector भले ही 30% गिर जाता, लेकिन आपके पोर्टफोलियो में उसका असर कितना होता, मात्र 8, 10, 12, 15%, उससे ज़्यादा तो नहीं। लेकिन अगर आप 80% 70% पैसा उतना डाल दिए हो तब तो आपको झेलनी पड़ेगी ना तकलीफ, समझ गए। तो इन सेक्टर्स से आपको स्टॉक्स ढूंढने हैं, जो भी आपको पसंद हो आप वो खरीद सकते हो। कोशिश करना कि इंडस्ट्री का जो average price to earning ratio है उससे ज़्यादा जिसका भी पीई हो वही आप अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में डालो स्टॉक्स। और एवरेज करने के लिए आपको कुछ पैरामीटर्स पे ध्यान देना होगा। स्टॉक गिरा हो, परफॉर्मेंस उनकी रिजल्ट में उतनी बुरी ना आई हो, तब आपको इन स्टॉक्स को ऐड करना। नमस्ते, अभिवादन आपका innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों बात करेंगे best of the best sector, best of the best sector के बेस्ट स्टॉक्स कौन से हैं। जी हाँ, आपको यहाँ पर आइडिया मिलेगा अप्रॉक्सीमेटली 40-50 स्टॉक्स का। तो वो स्टॉक्स कौन से हैं जिनको आपको खरीदने चाहिए उसकी बात करेंगे, लेकिन पहले भूमिका तैयार करते हैं। आज India Vs Pakistan मैच था, ठीक है, वहाँ पर विराट कोहली किंग बन करके हमारे सामने आए, ठीक है, और इन्होंने कमाल की परफॉर्मेंस दिखाते हुए, कमाल की बैटिंग करते हुए इंडिया को बहुत ही रोमांचक मुकाबले में जीत दिलाई। अगर आपको ना पता हो तो मैं बता दूं, इनकी जो आईसीसी रैंकिंग है वो है अप्रॉक्सीमेटली 16, अप्रॉक्सीमेटली बोल रहा हूँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। और हमारे देश का एक खिलाड़ी है जिसकी रैंकिंग है 2, ठीक है, यानी कि सेकंड नंबर पे है वो, ठीक है, उसका नाम है सूर्य कुमार यादव। अब हमारी उम्मीदें इसी से ज़्यादा रही होंगी ना कि ये बेस्ट परफॉर्मेंस करके दिखाए, ठीक है, ये भी आए खेले, लेकिन उतनी बढ़िया परफॉर्मेंस ये नहीं दिखा पाए, ठीक है। आज जिसकी परफॉर्मेंस काफ़ी दिनों से डामाडोल चल रही थी, पिछले कुछ दिनों में थोड़ी बहुत तो बढ़ी है, लेकिन जिसकी रैंकिंग 16 थी उसने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखाई, जिसकी रैंकिंग 2 थी उसकी परफॉर्मेंस इन कंपैरिजन टू इसके काफ़ी कम रही, और जो यहाँ से एक्सपेक्टेशन थी उसके भी मुकाबले काफ़ी कम रही, ठीक है। अंततः भारत मैच जीत गया, लेकिन यहाँ से अगर हमको सीखना है तो बहुत सारी बातें हम सीख सकते हैं कि आखिरी क्षण तक हार नहीं माननी चाहिए। सबसे पहली सीख तो आज के मैच से यही थी, दूसरी ढेर सारी सीखें हो सकती हैं आपकी अपनी समझ के हिसाब से, लेकिन स्टॉक मार्केट के केस में जो यहाँ से हमें सीख लेनी चाहिए कि हमें जिससे बहुत उम्मीदें होती हैं, ज़रूरी नहीं कि वो हमारी उम्मीदें फुलफिल करे, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा डायनेमिक है, बिल्कुल क्रिकेट की तरह। और इसीलिए मैं क्रिकेट देखता भी हूँ, क्योंकि यहाँ पर मार्केट से कई सारी चीज़ें मैच करती हैं, ठीक है। अनसर्टेनिटी जो कि मुझे काफ़ी पसंद है और जो लाइफ को भी काफ़ी ब्यूटीफुल और एडवेंचरस बनाती है, इसी कारण मुझे क्रिकेट पसंद है, इसी कारण मुझे मार्केट पसंद है, ठीक। अब यहाँ पर जो सीरियस बातें हैं वो मैं करने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। आपको भी बेस्ट स्टॉक्स अगर बता दिए जाएं, बेस्ट सेक्टर बता दिया जाए, तो भी ज़रूरी नहीं आपको बेस्ट रिटर्न मिल पाए, ठीक है। बेस्ट रिटर्न के लिए क्या ज़रूरी होता है? पेशेंस। बेस्ट रिटर्न के लिए और ज़रूरी क्या होता है? आपका ट्रस्ट, ठीक है, ट्रस्ट। जिनको विराट कोहली पे भरोसा था वो शुरू से ही बोल रहे होंगे हाँ ये बंदा आज परफॉर्म कर सकता है, कर सकता है, इसको करना चाहिए, इसके पास कैपेबिलिटीज़ हैं, ये सब बातें, ठीक है। बुरे समय में अगर आप किसी को सेलेक्ट करते हो तो वो आपको थोड़े से सस्ते मिल जाएगा, वो कम रैंकिंग पे भी मिल जाएगा। और जो लोग <laughs> टीम वगैरह बनाते हैं उनको भी पता है कि क्या केस था वहाँ पर, खैर जाने दो, ठीक। मैं टीम वगैरह नहीं बनाता हूँ यार, बस मुझे बातें थोड़ी सी पता होती हैं इसलिए बता रहा हूँ, ठीक। हाँ, तो अब जो सबसे ज़रूरी बात कर रहे थे हम लोग कि जो हम बेस्ट सेलेक्ट करेंगे, ज़रूरी नहीं हमें वहाँ से बेस्ट एक्सपेक्ट, बेस्ट आउटपुट मिले, भले ही हमारी एक्सपेक्टेशन कितनी ही हाई हो। पेंसिल का कलर मैंने चेंज कर लिया है, या पेन आप कह सकते हो। अब यहाँ पर कुछ और बातें कर लेते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ठीक है। सबसे पहली बात कि कौन सा सेक्टर बेस्ट चलेगा, तो आपको मैं पाँच छः सेक्टर के नाम बता रहा हूँ। इसके बाहर आपको कहीं कुछ भी खोजने की ज़रूरत नहीं है। कभी कुछ मिल जाए तो लेकर के आ जाओ, कोई मोनोपोली बिजनेस मिल जाए लेकर के आ जाओ, बाकी आपको यहीं पर सबसे अच्छे अच्छे स्टॉक्स मिल जाते हैं। F M C G all time favourite मेरा, ठीक है, F M C G all time favourite. आपको यहाँ पर पैसे तो हमेशा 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 डालने चाहिए, ठीक है। अगर आप लॉन्ग टर्म फोलियो बना रहे हो, एफ एम सी जी में क्यों नहीं डालोगे। दूसरा हो जाता है बैंकिंग, ठीक है। बैंकिंग में भी आपको पैसे डालने ही पड़ेंगे, क्योंकि अगर देश आगे जाएगा तो बैंक्स के बिना तो वो जा नहीं सकता, ठीक है। अब तीसरा कौन सा सेक्टर है अभी के हिसाब से, मैं करंट मार्केट कंडीशन के हिसाब से अभी बता सकता हूँ, रिन्यूएबल एनर्जी। इस पे भी काफ़ी ज़्यादा फोकस इस वक्त किया जा रहा है, लेकिन आप गलत समय पे जब स्टॉक खरीदोगे खरीदोगे तब तो फंसोगे ही। लेकिन जो लोग लॉन्ग टर्म सोच रहे हैं, तीन पाँच दस पंद्रह बीस साल, उनके लिए भी, या जो लोग थोड़ा सा कम यानी कि डेढ़ दो तीन साल ही सोच रहे हैं, उनके लिए भी ये जो सेक्टर है ये नो ब्रेनर है, काइंड ऑफ ऐसा ही आप बोल सकते हो, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। उसके बाद कौन सा सेक्टर है, क्या आईटी की बात हम भूल जाएंगे? नहीं भाई, आईटी पे रिलायबिलिटी बहुत है। इवन जो बैंकिंग इंडस्ट्री है ना, आपको <laughs> मतलब क्या बताऊं, इनके यहाँ एक मिनट में कितने नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस होते हैं आप समझ नहीं पाते। मतलब हम आप सब शायद एक बार के लिए सोच भी ना पाएँ, और उसको मैनेज कौन करता है? आईटी, ठीक है। आईटी ही मैनेज करता है पूरी की पूरी बैंकिंग इंडस्ट्री को, समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं। अगर आपको ना पता हो ये भी बता देता हूँ कि एचडीएफसी बैंक अपने एक एम्प्लॉय से अप्रॉक्सीमेटली 25 लाख रुपए कमाता है साल भर में, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली हर एक एम्प्लॉय से एचडीएफसी बैंक 25 लाख रुपए या थोड़ा इससे भी ज़्यादा कमाता है। आप डेटा चेक कर लेना, है ना कमाल की बात। सैलरी कितनी देता है? 12 लाख भी नहीं देता। सोच लो, सोच लो, एवरेज के सिनारियो की बात हो रही है, ठीक। आईटी सेक्टर हो गया, ठीक है। और आईटी सेक्टर चलेगा ही चलेगा। अभी थोड़ी सी <laughs> गर्दिश चल रही है वहाँ पर, लेकिन वो गर्दिश बहुत लंबे समय तक नहीं रहने वाली है। ग्लोबल मार्केट में जैसे ही सब कुछ स्टेबल होगा, आईटी सेक्टर भी अपने यहाँ स्टेबल हो जाएगा। तो लॉन्ग टर्म जिनको करना है उन्हें तो कोई तकलीफ यहाँ पर होनी ही नहीं चाहिए। पांचवा और जो सबसे प्यारा सेक्टर है वो है इंश्योरेंस सेक्टर, ठीक है। इंश्योरेंस से ही जुड़ता हुआ सेक्टर आप मेडिकल सेक्टर भी जोड़ सकते हो, खासकर डायग्नोस्टिक वाली कंपनियां, दवाइयों वाली भी कंपनियां, लेकिन मुझे इंश्योरेंस पे ज़्यादा भरोसा है। आप मेडिकल या यूँ कह लो कि फार्मा सेक्टर पे भी पैसे लगा सकते हो। अब आपको स्टॉक्स यहीं से ढूंढने हैं और आप कहोगे कि सर ये सब बातें तो कोई भी आकर के बता देता, आप तो यहाँ आकर के हमको सेक्टर के नाम बताने लगे। तो दोस्त आप और जगह से स्टॉक ढूंढ करके लाओगे कौन से, ठीक है। फाइनेंशियल सेक्टर नहीं ढूंढोगे, एफएमसीजी नहीं लोगे, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी नहीं लोगे, आईटी नहीं लोगे, इंश्योरेंस नहीं लोगे, तो लाओगे क्या और क्या है इस बाज़ार में? अब आपको बताता हूँ। ये सब जो भी सेक्टर्स हो गए, हाँ ऑटोमोबाइल हम कैसे मिस कर सकते हैं, छठा सेक्टर ऑटो सेक्टर, ठीक है। अब बहुत सारे छोटे-छोटे भी सेक्टर्स हैं, मैं आपको वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करने के लिए तो नहीं बोलूँगा, लेकिन अगर सच में कोई स्टॉक आपको सही कमाल करता हुआ दिखाई दे जाता है तो कुछ बातें आपको बता दूंगा कि उस सेक्टर का वो लीडर होना चाहिए, लीडर नहीं तो सेकंड लीडर कम से कम वो हो, तभी आप चूज़ करना अगर आप छोटे स्टॉक ले रहे हो तो, अदरवाइज इग्नोर ही कर देना, ठीक है, भले ही छोटा सेक्टर हो माइक्रो लेवल पे, ठीक। हाँ, ऑटो सेक्टर में भी काफ़ी अपॉर्चुनिटी है और देखो रिन्यूएबल एनर्जी का जो सबसे बड़ा बेनिफिशरी हो सकता है वो ऑटो सेक्टर हो सकता है। एक्चुअली होगा क्या कि जो लोग जाएंगे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में वहाँ पर भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। और ऑटो सेक्टर पे आपको दो तरीके से फोकस करना है। पहला तो वो रिन्यूएबल एनर्जी के कारण वो भी पूरी कायाकल्प काया पलट सकता है ऑटो सेक्टर की। दूसरा, इंडिया में जो लोग जो मेन गरीबी होती है उससे बाहर आते हैं तो वो ऑटोमोबाइल्स पे फोकस करते हैं। जैसे कि बिल्कुल ही जो गरीब तबका है वो ऊपर आएगा तो वो मोटरसाइकिल खरीदेगा, मिडिल क्लास से लोग जैसे ही अपर मिडिल क्लास में जाएंगे तो वो कार खरीदेंगे। और ये इंडिया में बहुत बड़े लेवल पे अपॉर्चुनिटी के रूप में अवेलेबल है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम मोटरसाइकिल बायर बनेंगे, फर्स्ट टाइम कार बायर बनेंगे और उसका सीधा फ़ायदा ऑटोमोबाइल सेक्टर को होना है। हाँ, आप सब हो गए ना कंफ्यूज, यही तो मैं आपको करना चाहता था। मैं आपको बता दूं कि अगर आपको भारत में भरोसा है तो भारत में बिजनेस करने वाले हर एक सेक्टर पे आपको कहीं ना कहीं से ट्रस्ट दिखाना ही पड़ेगा। हाँ, आपका जो कन्विक्शन होगा वो कहीं ना कहीं ज़्यादा होगा, उस सेक्टर पे आपको ज़्यादा पैसे लगा देने हैं। लेकिन मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो बना रहे हो और कम से कम 15-20 स्टॉक्स रख रहे हो तो कम से कम 5-6 सेक्टर के स्टॉक्स रखना, एक ही 2-3 सेक्टर में पैसे मत डाल देना। जैसा कि जो लोग आईटी सेक्टर में ज़्यादा पैसा डाले होंगे उनको अभी तकलीफ झेलनी पड़ रही होगी, लेकिन अगर आपके पास ऐसे ही 5-6 सेक्टर होते और आपका पैसा कहीं 20, कहीं 25, कहीं 30 परसेंट लगा होता तो आईटी सेक्टर भले ही 30% गिर जाता, लेकिन आपके पोर्टफोलियो में उसका असर कितना होता है? मात्र आठ, दस, बारह, पंद्रह परसेंट, उससे ज़्यादा तो नहीं। लेकिन अगर आप अस्सी परसेंट, सत्तर परसेंट पैसा उतना डाल दिए हो, तब तो आपको झेलनी पड़ेगी ना तकलीफ, समझ गए? तो इन सेक्टर्स से आपको स्टॉक्स ढूंढने हैं, जो भी आपको पसंद हो आप वो खरीद सकते हो। कोशिश करना कि इंडस्ट्री का जो average price to earning ratio है उससे ज़्यादा जिसका भी पीई हो वही आप अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में डालो स्टॉक्स। और एवरेज करने के लिए आपको कुछ पैरामीटर्स पे ध्यान देना होगा। स्टॉक गिरा हो, परफॉर्मेंस उनकी रिजल्ट में उतनी बुरी ना आई हो, तब आपको इन स्टॉक्स को ऐड करना चाहिए। जैसे एच डी एफ सी बैंक हो गया, एच डी एफ सी हो गया, ये सब स्टॉक्स आपको बेहतरीन अपॉर्चुनिटी कुछ दिन पहले दे रहे थे। इवन आई टी सेक्टर अभी बहुत सारे स्टॉक्स में आपको अपॉर्चुनिटी देता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही आप अपना पोर्टफोलियो बना सकते हो। मैं किसी भी आ, तरीके से ये चीज़ आपको नहीं कहना चाहता सिर्फ एफ एम सी जी भागेगा, सिर्फ बैंकिंग भागेगा, सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी भागेगा, सिर्फ आई टी भागेगा, सिर्फ इंश्योरेंस भागेगा, सिर्फ ऑटो, सिर्फ मेडिकल, ठीक है, सिर्फ शुगर सेक्टर, फालतू फलाना डिमाका, पचासों सेक्टर हैं, पचासों सेक्टर हैं अगर आप माइक्रो लेवल पे चले जाओ, ठीक है। लेकिन आपको ऐसा थोड़ी करना है कि किसी एक सेक्टर पे ही भरोसा कर लेना है। हाँ, कुछ लोग कह सकते हैं कि सर हमको जिस सेक्टर पे ज़्यादा कन्विक्शन होगा हम वहाँ ज़्यादा पैसे डालेंगे। तो दोस्त मैंने आपसे कहा ना कि दो रैंकिंग वाला बंदा भी बहुत कम परफॉर्मेंस दे सकता है। आफ्टर ऑल हमको रिटर्न चाहिए होता है ना, रिटर्न के लिए हमको समय देना पड़ता है और हमको एवरेज के सिनारियो पे ही फोकस करना होता है। हम अपने आप को परफेक्ट ना मान करके बैठें, कोशिश हम करते रहेंगे कि हम आपको बताते रहें कौन से सेक्टर में अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कौन से स्टॉक्स में अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन पहले से ही हमको ये मान करके बैठे रहना है कि हम बेस्ट नहीं सेलेक्ट कर सकते हैं। एवरेज के सिनारियो में हमको परफॉर्मेंस देखनी है, निफ्टी से अपनी तुलना करनी है, दैट्स इट। यही थी स्टोरी जो मैं आपको बताना चाहता था, ठीक है। आई होप आपको बात समझ में आई होगी। आई है तो वीडियो लाइक कर देना, अगर आप एग्री नहीं करते हो तो आप बता सकते हो। और हाँ, अगर आपको कोई और सेक्टर या इनमें से आपको कोई एक सेक्टर जिस पे बहुत ज़्यादा कन्विक्शन है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी दिखाई दे रही है आने वाले तीन, पाँच, दस, पंद्रह, बीस सालों में, तो आप नीचे कमेंट करके बता भी सकते हो। अभी के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका आभार, नमस्कार।